भारतीय राजव्यवस्था में आइए अब शुरू करते हैं अध्याय संघीय कार्यपालिका। राष्ट्रपति संघीय कार्यपालिका का प्रमुख होता है। संघीय कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल आदि शामिल होते हैं। भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाए जाने के कारण राष्ट्रपति कार्यपालिका का नाम मात्र का प्रमुख होता है, जबकि वास्तविक शक्ति प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल में निहित होती है। भारतीय संविधान के भाग पाँच के अंतर्गत अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक संघीय कार्यपालिका का वर्णन किया गया है। भारत सरकार के तीन महत्वपूर्ण आधार स्तंभ हैं। पहला विधायिका, दूसरा कार्यपालिका और तीसरा न्यायपालिका। जहां विधायिका में राज्यसभा और लोकसभा आते हैं, जिसमें राज्यसभा में 250 सीटें और लोकसभा में 550 सीटें आती हैं। वहीं कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। न्यायपालिका के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय, उसके अधीन उच्च न्यायालय और उसके अधीन जिला न्यायालय आते हैं। आइए अब इन्हें संक्षेप में समझते हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, यह बात अनुच्छेद बावन में कही गई है। राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक होता है। अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में ही निहित होती है और वह इसका प्रयोग स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करता है। राष्ट्रपति की योग्यताएं। अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति की योग्यताओं का विवरण है, जो इस प्रकार से है। पहला, वह भारत का नागरिक हो। दूसरा, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। तीसरा, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। और चौथा, चुनाव के समय लाभ का पद धारण न करता हो। ध्यान देने वाली बात यह है कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या किसी राज्य के राज्यपाल अथवा संघ या राज्य की मंत्रिपरिषद के सदस्य का पद लाभ का पद नहीं माना जाता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन। अनुच्छेद चौवन के अनुसार एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति का निर्वाचन किया जाता है। निर्वाचक मंडल में लोकसभा, राज्यसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम
उन्नीस सौ बानवे द्वारा।
दिल्ली व पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को भी निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जम्मू और कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को अभी शामिल नहीं किया गया है, जबकि जम्मू और कश्मीर राज्य के रूप में उसके विधानसभा के निर्वाचित सदस्य निर्वाचन मंडल में शामिल थे।
अनुच्छेद 55 के अनुसार राष्ट्रपति का चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान द्वारा होता है। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नामांकन हेतु उम्मीदवार के कम से कम 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक होने चाहिए। राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है। राष्ट्रपति की पदावधि। अनुच्छेद छप्पन के तहत राष्ट्रपति की पदावधि पाँच वर्ष है। हालाँकि कार्यकाल की समाप्ति के बाद भी अपने उत्तराधिकारी के आने तक वह पद पर बना रहता है। अनुच्छेद सत्तावन के अनुसार राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन का पात्र है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना पद त्याग सकता है। राष्ट्रपति की शपथ। अनुच्छेद 60 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश द्वारा राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई जाती है। वेतन। राष्ट्रपति का मासिक वेतन पाँच लाख रुपया है। उसका वेतन आयकर से मुक्त होता है। महाभियोग। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का वर्णन है। अनुच्छेद इकसठ एक के तहत राष्ट्रपति पर संविधान के अतिक्रमण के आधार पर ही महाभियोग लगाया जा सकता है। संसद के किसी भी सदन द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव लाया जा सकता है, जिस पर उस सदन के एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए। इसके लिए राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जानी चाहिए। महाभियोग संसद की एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। राष्ट्रपति पद की रिक्ति को छह महीने के अंदर भरना आवश्यक होता है। विशेष बात यह है कि यदि राष्ट्रपति उपस्थित नहीं है या बीमारी अथवा अन्य कारणों से अपने पद पर कार्य करने में असमर्थ हो तो उपराष्ट्रपति उसके पुनः पद ग्रहण करने तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा। यदि उपराष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो भारत का मुख्य न्यायाधीश और अगर इनका पद भी रिक्त हो तो उच्चतम न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति के दायित्व का निर्वहन करेगा।